हेलो दोस्तो क्या हाल है तो आज हम बात करने वाले हैं दोस्तो कंजक्टिव आइटीस के बारे में तो कंजक्टिव आइटीस होता क्या है जिसको हिंदी में हम लोग बोलते हैं आखाना तो कंजक्टिव आइटीस होता क्या है इसका लच्छन क्या है इसका उपचार क्या है त किसी पर गार के वेडियो हमारे चैनल पर मिलता रहेगा तो सबसे पहले जानेंगे कंजक्टिवाइटिस होता क्या है जिसको हिंदी में बोलते हैं आखाना हमारी आखों में एक पारदर्सी पतली जिली कंजक्टिवा होती है जो हमारी पलकों की अंदुरूनी और आखों की पुतली के सपेद भाग को कवर करती है इसमें सूजन आना या संक्रमित होना ही कंजक्टिवाइटिस कहलाता है जिसको हिंदी में आखाना कहते हैं कि कंजक्टिवाइटीज का एक नाम और भी है जिसे हम पींग काई कहते हैं जिसको हिंदी में गुलावी आख भी कहते हैं जब कंजक्टिवा की छोटी छोटी रखते ने लिकाएं सुझ जाती है तब यह स्पैस्ट रूप से दिखाई देने लगती है और आखों का सफेद भ संक्रामन या एलेर्जिक रियक्षन के कारण हो सकती है जो दोस्तों अब जानते हैं कंजक्टिवाइटीज का लच्छन क्या होता है इसका सेंप्टम्स के बारें बात करेंगे यह काफी संक्रामन होता है और यह बहुत तेजी से फैलता है दूसरे में इसलिए इसका या दोनों आखों में जलन या खुजली होना अत्याधिक आसू निकलना आखों में पानी जैसे गाढ़ापन डिस्चार्ज निकलना आखों में सूजन आना या लच्छन आम तोर पर एलर्जिक कंजक्टिवाइटीज का कारण दिखाई देता है दोस्तों आप जानेंगे कं आइजिस होने पर कॉनलाबफ या टैबू़इट कर सकते हैं तो सबसे पहले आइजॡोफ के बारे में जानेंगे तो सबसे पहले ऐजॡोफ से हो हैं। ये तीनों आपको हैरेकında कल श्टॉर्म पर मिल कि अब इसरी उस्क करने का तरीका बताते हैं इसे दीन में दो यो अपने आखों में लें ताकि कंजक्टिव आईटीज जड़ से खत्म हो जाएगा इसका ओएंटमेंट भी आता है तो एक ओएंटमेंट का नाम भी बता दाता हूं आप लोग को सिप्रोप्लोक्सासीन आई ओएंटमेंट यह आपको आख के पलक के नीचे वाले भाग पे लग रहने पर एस इकलोफिनयक पाराशिटमल टैबलेट यूज कर सकते हैं या आईबोप्रोफिन पाराशिटमल टैबलेट यूज कर सकते हैं दोस्तों अगर मेरा वीडियो पसंद आए तो मेरे चैनल को सब्सक्राब जरूर करें और बेल आइकन दवाना ना भूले ताकि किसी परकार के वीडियो हमारे चैनल पर मिलता रहेगा थैंकू